ये देखिए, ये चिली पनीर जितना देखने में अच्छा और क्रिस्पी लग रहा है, उतना ही बनाना इसको आसान है। तो आइए इसको बनाना शुरू करते हैं।
हेलो गाइस, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। तो मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ चिली पनीर की रेसिपी। तो आइए इसको बनाना शुरू करते हैं। उससे पहले दोस्तों, जिसने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन प्रेस करें ताकि हमारी नई नई वीडियो, नए नए ब्लॉग्स आप तक जल्दी से जल्दी पहुँच सके। चिली पनीर की रेसिपी जानने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहिए।
तो चिली पनीर बनाने के लिए मैंने सबसे पहले लिया है पाँच सौ ग्राम पनीर। इसको मैंने छोटे छोटे क्यूब्स में काट लिया है। तो इसको मैंने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया है। तो इसमें हम डालेंगे एक चम्मच Ginger garlic paste और एक चम्मच डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर। चिली पनीर बना रहे हैं तो लाल मिर्च तो बनती है इसमें। इसमें थोड़ा सा हम स्वादानुसार नमक डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच कॉर्नफ्लोर यानी अरारोट और एक चम्मच के करीब डालेंगे इसमें हम मैदा। मैदे से कोटिंग अच्छी आती है। और डेढ़ चम्मच के आसपास डालेंगे इसमें हम Vaniger. मैदे और कॉर्नफ्लोर के मिक्सचर से कोटिंग भी अच्छी आती है और क्रिस्पी भी अच्छे बनते हैं। अब इस मिक्सचर को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे हर एक पनीर के टुकड़े पर कोटिंग अच्छी बनी रहे। ये अच्छे से मिक्स हो गया है और इसको हम आधे घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं और चलते हैं दूसरे स्टेप में। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा लहसुन लिया है, एक इंच का अदरक का टुकड़ा, एक शिमला मिर्च और तीन मीडियम साइज़ के प्याज। तो सबसे पहले हम इसको छोटे छोटे पीसेस में काट लेंगे। लहसुन को छोटे छोटे पीसेस में काट लेना है, अच्छे से चॉप कर लेना है। ऐसे ही हम अदरक को भी छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि छोटे छोटे ही आकार होने चाहिए अदरक और लहसुन के। ये अच्छे से चॉप हो गया है। इसके बाद हमने शिमला मिर्च को साइड से कट कर लेना है।
और उसके लगभग एक एक इंच के टुकड़े बना लेने हैं। शिमला मिर्च से चिली पनीर में अच्छा फ्लेवर आता है। साइज़ सेम रखिएगा। उसके बाद प्याज को हमने चार भागों में काट लेना है और उसके बल्ब्स को अलग अलग कर लेना है। सारे बल्ब्स अलग अलग कर देने हैं। इसको हमने चॉप नहीं करना है बिल्कुल भी। ये इसी तरह से चिली पनीर में खाने में टेस्टी होता है। तो ये हमने सारे प्याज के बल्ब्स को अलग अलग कर लिया है और हमारी सारी सब्जियां रेडी हो गई हैं। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट स्टेप में। तो हमने एक कढ़ाई ले लेनी है, उसमें हमने पनीर को तलने के लिए तेल डाल देना है। तेल को अच्छे से गर्म होने देना है। तो अब इसमें हम एक एक करके पनीर के छोटे छोटे पीसेस जो हमारे कटे हुए थे उसमें डालेंगे और उसको एकदम से हिलाना नहीं है, नहीं तो उसकी कोटिंग ख़राब हो जाती है। तो हल्का सा लगभग तीस सेकंड तक हम इसे ऐसे ही छोड़ेंगे। उसके बाद से हम दूसरी साइड से पका लेंगे। जैसे हमारे फ्राई हो जाए तो इसे हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ऐसे ही हम सारे पनीर को अच्छे से पका लेंगे। और ये हमारे सारे पनीर फ्राई हो चुके हैं। देखिए कितने अच्छे क्रिस्पी लग रहे हैं। इसमें कोटिंग भी बहुत बढ़िया आई है। तो आते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर। एक बाउल में हमने लगभग आधा कप पानी ले लेना है। इसमें हमने दो चम्मच सोया सॉस डालना है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है इसमें। और लगभग एक चम्मच में Vaniger डालेंगे हम। इसको भी बढ़िया से इसमें मिक्स करना है। चिली पनीर बनाने हैं तो इसमें हम दो चम्मच चिली सॉस डालेंगे, Red chilli sauce. और थोड़ा फ्लेवर चेंज करने के लिए एक चम्मच Tomato ketchup. इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करना है। और इसमें लगभग हम एक चम्मच cornstarch डालेंगे। इसको हम ठंडे पानी में ही घोलेंगे। रूम टेम्परेचर वाटर लेना है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है, गुठलियाँ ना बने। तो ये हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो इसको हम थोड़ी देर के लिए अलग रख देते हैं। अब चलते हैं फाइनल स्टेप की ओर। एक कढ़ाई लेनी है, उसमें हमने दो बड़े चम्मच oil डाल देना है। oil को अच्छे से गर्म होने देंगे। इसमें हम जो हमारी कटी हुई सब्जियां थी वो एक करके हम डालेंगे। लहसुन, अदरक। लहसुन अदरक को हम लगभग तीस सेकंड तक पकने देंगे, जिससे इसका कच्चापन दूर हो जाए और खाने में भी अच्छा लगे।
हमारा लहसुन अदरक अच्छे से फ्राई हो चुका है, देखिए गोल्डन ब्राउन होने लग गया है। इसमें हम अब कटी हुई हरी मिर्च भी डालेंगे। मैंने चार पांच हरी मिर्च ली है जिसको छोटे छोटे आकार में हमने काट लिया है। अब इसमें हम डालेंगे कटे हुए प्याज। प्याज को हमने इसको में गलाना नहीं है, ना ही गोल्डन ब्राउन होने देना है, बस थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। लगभग तीस सेकंड तक हम प्याज को भी ऐसे ही फ्राई करेंगे इसमें। अब इसके बाद हमने इसमें शिमला मिर्च डाल देनी है। इसको अच्छे से हमने इसमें गला लेना है शिमला मिर्च को थोड़ा सा। हमने जो हमने मिक्सचर तैयार किया था इसको अच्छे से हिला के नीचे जम जाता है, इसमें मिला लेना है और उसको अच्छे से इसमें मिक्स कर लेना है और उसको लगभग एक उबाल आने तक पकने देना है इसमें। ये देखिए हमारा मिक्सचर रेडी हो चुका है, इसमें उबाल आना शुरू हो गया है और देखने में बहुत अच्छा लग रहा है। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। हमारे जो पनीर के पीसेस थे वो इसमें अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। सारे पनीर के पीसेस हम इसमें डाल देंगे और उसको धीरे धीरे अच्छे से मिक्स करेंगे और आप देखेंगे कितना अच्छा टेक्सचर, कितना अच्छा कलर और देखने में जितने क्रिस्पी लग रहे हैं, खाने में भी उतने अच्छे हैं। ये देखिए बहुत टेस्टी चिली पनीर बना है। अपने पास ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा आप और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। हमारा चिली पनीर रेडी हो चुका है। इसमें हम थोड़ा सा कटा हुआ धनिया डालेंगे।
अब हम इस चिली पनीर को एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देते हैं। ये देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है, खाने में भी उतना ही अच्छा है ये। तो ये रेसिपी आप अपने घर पे ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपके घर पे ये रेसिपी कैसी बनी। इसे थोड़ा सा धनिया से गार्निश कर देते हैं और यह बिल्कुल खाने के लिए रेडी है।